नमस्कार मैं हूँ पवंत्यागी देश के लिए खुशकबरी है और यह खुशकबरी दिये जीयो फाइवर नेटवर्क ने आपको बताएं जीयो ने घोशना कर दी है कि वो दुनिया का सबसे सस्ता 5G सेल फोन लॉंच करेगा गणेश चतुरती पर और 5G नेटवर्क का वो ज कराने जा रहा है वो भारत में और उन्होंने यह घोशना की है आपको बताएं अपनी सालाना एक जो मिटिंग होती है उनकी उस मिटिंग के अंदर जो 44 वी एन्वल जनरल मिटिंग थी यानि जिसको AGM कहते हैं उसमें यह घोशना की है कि अब सिग्र ही जीयो का 5G नेटवर भारत में लॉंच होने वाला है और भारत ही नहीं दुनिया के कई देशों में अब भारत यानि जीयो यह एक्सपोर्ट भी करेगा उससे जुड़े हुई जो मेकैनिजम है अब इससे जहां एक तरफ भारत वासियों को 5G नेटवर्क मिलेगा जिसकी स्पीड बताई है कि 1GB पर सेकिंड कल्प ना करिए कि अभी भी हमारे मॉबाइल में 20-30 केवल MBPS की स्पीड होती है और अब उसको बढ़ा कर आप अपने फोन में 5G नेटवर्क के लॉंच होने के बाद 1GB की फाइल एक सेकिंड के अंदर ट्रांसपर्ट डाउनलोड कर सकते हैं यह फैसलिटी अब भारत में आने वाली है और आपको बताएं भारत चीन को पटकनी देकर जिस चीन ने एक आथा कि हमारे बिना यह नहीं हो सकता अब यह भारत ने कर दिखाया है और आपको बताएं यह जीयों ने बाकाइदा घोशना कर दी है कि जीयों का 5G वाइरलेस ब्रोड बेंड आने वाला है इस्टेंड अलोन 5G टेकनोलोजी का इसमें यूज हुआ है और स्पेक्टरम कई कंपनियों को दिया गया था जिसका परिक्षन काफी दिनों से दिल्ली मुंबई समेथ भारत के कई शेहरों में चल रहा था सफल परिक्षन के बाद अब इसकी अंतिम तैयारी चल र पानी है उन्होंने घोशना की है कि जो लोग जियो 4G नेटवर्क पहले से यूज कर रहे हैं उनको 5G में जाने से ज्यादा प्रोब्लम नहीं होगी अपग्रेड करना होगा जो हलकी सी टेकनोलोजी जैसे 3G से 4G में आये थे उसी तरह से अब उन्होंने घोशना की है कि तो एक विक्सित कर रहा है ऐसी एंबुलेंस को जिसमें कोई व्यक्ति उसको संचालित नहीं करेगा वो नेटवर्क से संचालित होगी यानि 5G नेटवर्क से वो जुड़ी हुई रहेगी और जिस तरह से रोबोट चलते हो आपने देखे होंगे जिस तरह से आपने मेट्र चलती देखी है कि ड्राइवर नहीं है और वो मेट्रो संचालित की जा रही है इसी तरह 5G नेटवर्क से एंबुलेंस की सुविदा सुरुवात में भारत के कुछ शेहरों में जैसे की दिल्ली और आपका मुंबई इन शेहरों में और उसके बाद भारत के बड़े-बड़ है दूसरी तरफ आपको बताएं चीन को ये अर्बो रुपे की चपत है क्योंकि चीन ये सोच रहा था कि 5G नेटवर्क लेना भारत की मजबूरी होगा चीन में बैठा हुआ भारत के अंदर अपने एक्यूपमेंट लगा कर कहीं ना कहीं जासूसी करने का काम भी करता है ज इसके बाद जो बदलाव आने वाला है इस नेटवर्क से वह हेल्थ केर शिक्षा मनोरंजन रिटेल और फाइनेंशियल मुद्दों से जुड़ा हुआ इसमें एप्लिकेशनों को बाकाइदा वो विक्सित कर रहा है जिससे की सारे छेत्र में उस 5G का लाब इन लोगों को म और और सारे चीज आज वर्चुल चल रही है मिटिंग चल रही है और इसमें डाटा का जो यूज हो रहा है सबसे ज़्यादा प्रोब्लम हो रही है नेटवर्क की कि आप देखिए नेटवर्क डिस्टर्ब होता है फाइवर केवल लगी हुई है गली महले में तार जा रहा थे अभी कोई फाइल डाउनलोड करनी थी अचानक से स्पीड कम हो गई कोई महले में तार तूट गया आंधी आने की वज़े से और इसकी वज़े से नेटवर्क नहीं आ रहा है नेटवर्क की प्रोब्लम की वज़े से भारत को जो तरक्की करनी चाहिए वो नहीं कर पा र लेकिन अब आप देखिए यदि वाइरलेस ब्रोडबेंड सिस्टम आ गया यानि आपके घर में एक फोन रखा हुआ है लेंड लाइन की तरह और उसको आप वाइरलेस है कहीं कोई तार नहीं है और उसमें 5G नेटवर्क आ रहा है अब वो आपके घर में वाइफाई की तर साहब ही कैसी स्पीड होने वाली है जहां आपको बताएं भारत में जीयो इस तरह की टेक्नोलोजी दे कर भारत की अर्थ विवस्ता में एक बड़ा काम कर रहा है वहीं जीयो वो एक परिवार है ये रिलाइंस इंडिस्ट्री मुकेश हमबानी ने बाकाइदा इसको एक 209 सहरों में बाकाइदा वैक्सिनेसंटर चलाए गए जीयो के द्वारा जो कि इनका एक अपना फाउंडेशन है और वो रिलाइंस फाउंडेशन ने बाकाइदा ये एक पांच सो चपन करोड़ जीयां पांच सो चपन करोड़ पी-म केर्स में डोनेशन भी दिया गया और आपको बताएं 875 बैड ये होस्पिटल के बनाए गए रिलाइंस इंडस्टी के द्वारा 1100 मिट्रिक टन उक्सीजन उस टाइम में परड़े दी गई सरकारी अस्पतालों में जब देश में उक्सीजन की भारी कमी थी अब सवाल ये उठता है कि इतना सब ये रिलाइंस इंडस्टी इस देश के लिए कर रही है भारत की अर्थ व्यवस्ता को सुधारने में भारत की लोगों की सेवा में लेकिन कॉंग्रेस राहूल गांदी बार बार इस मुकेश अमबानी और अडानी को गाली क्यों देते हैं सवाल ये उठता है बार बार आप देखेंगे इनके मुपर केवल एक ही नाम है राहूल गांदी के हर मिटिंग में चुनावी जवाव में वो बोलते हैं कि ये जो अम्बानी अड़ानी है ये तो मोदी जी के आदमी है सारी कमपनी इनी को फायदा पहुचा रही है तो आखिरकार उनका जो ये एक खीज है राहूल गांदी की ये समझ में आ रही है क्योंकि उनकी मितरता उनका एक समझोता 2008 में चीन के साथ हुआ और उन्होंने ची पर खुद खड़े होने के लिए जिस तरह से इंडस्टियों को आगे बढ़ाया स्वदेशी का नारा दिया लोकल फोर वोकल का नारा दिया इसको लेकर चीन को हमारे भारत के इंडस्ट लिस्ट आए दिन पटकनी दे रहे हैं अब जीयों ने जब 5G नेटवर्क बनाया है तो इस स्वदेशी नेटवर्क के आने से चीन को अरवो रुपे की चपत लगेगी क्योंकि वो सोच रहा था कि 5G के टेलिफॉन जो कि वो भारत में बेच कर पैसे कमाएगा नेटवर्क से पैसे कमाएगा अब आपको बताएं ये जिस तरह से 500 रुपे में इस जो रिलाइं का सबसे सस्ता 5G स्मार्ट फोन गूगल के साथ मिलकर भारत में लौच करेंगे इसका मतलब ये हुआ कि अब लगब पांच हजार से भी कम कीमत में हर हाथ में 5G नेटवर्क का भारतिये बनावा मेड इन इंडियन फोन होगा ये जो होने जा रहा है इससे जहां एक तरब भ भारत में कई कमपनियां जो इस समय जो टेलीकॉम सेक्टर में काम कर रही हैं उनको भी ये भारत का जब नेटवर्क होगा अपना नेटवर्क होगा तो उनको भी इससे कमाई का साधन मिलेगा और भारत की कमपनी का बना हुआ यानि जियो रिलाइंस का बना हुआ 5G मिलने वाला है जिस तरह से उसका मेंटिनेंस है मेकैनिक है सेल परचेज का काम है तो रिलाइंस के जरिये भारत में बहुत सारे नोकरीयों के अवसर भी उपलब्द होने वाले हैं और इस काम में जो रिलाइंस इंड़स्ट्री है वो अब एक नए आयाम घोसित करने वाली ह और वहीं आपको बताएं के राहूल गांदी जो हमेशा अड़ानी अंबानी को गाली देते हैं उनके मूपे भी एक करारा तमाचा लगा है कि जिन अड़ानी अंबानी को तुम गाली देते हो वो भारत की तरकी में किस तरह से सहयोग कर रहे हैं और भारत की तरकी में भी कर रहे हैं कोरोना काल में जिस तरह से जियो इंडस्ट्री ने लोगों को उक्सिजन दी लोगों को वैक्सीन दी और लोगों के लिए अस्पताल बनाए और इसी तरह अडानी गुरूप ने भी भारत में बहुत सारी सेवा के काम किये तो तैह है कि ये भारत के उद्योग पती भारत की तरक्की में एक हिस्सा है ना कि ये कोई यहां से धन लूट कर विदेशों में ले जाने वाले विदेशी कंपनियों वाले तो राहुल गांदी जिन कंपनियों को गाली देकर स्वदेशी के बढ़ावे को रोकना चाहते थे अब उनको भी इससे करारा तमाचा ल